राजे सरकार की ओर से बनाई गई नियोजननिती 2021 को जार्खन हाई कोट ने निरस्त कर दिया था जिसके बाद जार्खन के तमाम अभ्यर्ती सत्तापक्ष के वधायक और मंत्रियों से मुलाकात करते वे नजर आ रहे थे और उनसे सिर्फ एक ही सवाल पूछते वे नजर आ रह थी जिसको देखते वे जार्खन के अभ्यर्तियों की ओर से एक रणनीती तयार की गई थी कि 20 मार्च को विधान सभा का घेराव करेंगे ताकि सरकार हमारी ओर कोई पहल कर देगी लेकिन 19 मार्च को ही कई अभ्यर्ती संसद्य कार्यमंत्री आलमगीर आलम से मुलाकात किये और आलमगीर आलम ने तमाम अभ्यर्तियों को आश्वस्त किया था कि आपकी जो भी मांगे है वो सत्र के दौरान पूरी हो जाएगी जिसको सुनने के बाद अभ्यर्ती ने जो प्लैन किया था कि मुख्यमंत्री हेमन सोरेन का अवास का घेराव करेंगे चुकि विधान सभ का घेराव होने वाला था लेकिन अस्थान परिवर्तन के बाद मुख्यमंत्री हेमन सोरेन के आवास का घेराव 20 मार्च को होने वाला था जिसे स्थागित कर दिया गया था तो स्थागित सुनने के बाद कई जीलों के अभ्यर्थियों में नराजगी भी साफ तोर पर देख लेकर आएगी और जो नियुक्ति जो परिक्षाएं रुकी हुई है वो चालू हो सके इस वक्त हमारे साथ हमारे सहीयोगी समराथ मौजूद है मीनी से बात करेंगे जानने की कोशिश करेंगे कि कुछ दिन पहले ही यानि कि 20 मार्च को विधान सभा का घिराव करना था लेकिन इस्थान परिवर्तन के बाद मुख्यमंत्री हेमन सुरेन के आवास का घिराव करना था लेकिन उस प्लैनिंग को भी स्थागित कर दिया गया था अब एक बार फिर से 23 मार्च को विधान सभा का घिराव किया जाएगा क्या कुछ जानकारिया है और किस तरीके से जो गुला करेंगे जिसको लेकर 19 मार्च को आलमगीर आलम से कुछ अवियर्तियों की मुलाकात हुए और उन्होंने आस्वस्त किया कि नई नियोजनीती के बारे में उनको जल्दी बताया जाएगा उनको असपस्ट किया जाएगा हाला कि कुछ ही आवियर्तियों को आलमगीर आलम ने स्थगित हुआ प्लान तो कई अभ्यर्थियों में अराजगी तो देखने को मिल रही थी, हम लोगों ने कई अभ्यर्थियों से बात किया था, उनका कहना था कि हमें मुख्यमंतरी हेमन सुरिन के आवास का घिराफ करना था, इसलिए यह करना था क्योंकि नई नियोजन निति को लेकर सरकार कोई ठोस कदब नहीं उठा रही है सदन में तो कई वधायक आवाज उठाते नहीं नियोजनिती को लेकर कि नहीं नियोजनिती में ऐसा होना चाहिए बदला होना चाहिए ये संसोधन होना चाहिए लेकिन वो धरातल पर नहीं दिख रहा है जिस वज़े से अभ ॥ाइब्निक की कोई भी मंतरी हो और असपस्ट रूप से आके सामने से अवियर्थि और को कुछ अभी अर्थियों ने निर्ने लिया है कि 23 मार्च को विधानसभा का हम घिराव करेंगे 60-40 हुआ तो अभ्यर्थियों की जो मांग है वो तो जायज है और यह लगता सत्तापक्ष के वधायक मंत्री समझ रहे हैं और जिसका विरोध खुद हमन सरकार के जो विधायक है सिल्पी नहा तिर्की हो गई या फिर अमबा पर साथ हो गई वो विरोध कर रहे है तो जायर सी बात है अभियर्थि भी विरोध करेंगे जिस तरीके से आपको पता ही होगा जारखंड के अलावे बिहार में तमिलाडू में महराश्च्ट में या फिर अलग-अलग पर्देशव में वहां के एस टुडेंट को शुडेंट로 को देखा जाता है उन्हें प्राथ हमितादी जाती है उसी तरह तरीके से जारखंड के अभियर्थि भी चाहते हैं कि यहाँ पर उनको इस तरीके से प्राथ operation मिले इस तरीके से जहारखंट के अभियार्थियों के कहना है कि एक ऐसा सिलेबस लाये जाया है जिसमें जहारखंट काल्चर कि बात की गयी ओ धरक्रश्थ कि परंपरा कि नुण गई जो जहारखंट के मूलवासी इसको अच्छे अब हमने 19 तारी को बात की थी तो उनका कहना था कि अब हमें आश्वस्त किया गया है और हमें भरोसा भी है कि जो आलमगीर आलम ने कहा है कि जो नई नियोजनीती है वो सत्र के दोरान आएगी तो अब ऐसा क्या हो गया जो अभिरतियों को फिर से घिराओ करने का ये प्लैन बनाना पड़ गया देखे जाहिर सी बात है जो आलमगीर आलम ने बात की कुछ ही अभिरतियों के समूँ से बात किये वो अगर वो राज्य में आ गया फिर खुले प्लेटफॉर्म पे मीडिया के थुरू अगर ये बात ये सपस्ट रखते कि नई नियोजनीती क्या हो और क इससे लिए हैं चाएं भी रद हो गई थी और इस वज़े से अभियरती जो थे वो काफी परिशान थे काफी निरास थे और लगतार वो लोग मुखी मंत्री हेमन सोरेन के आवास के बाहर या फिर सत्ता पक्ष के कई विधाय कई मंत्रियों से मुलाकात करते विए नज़र आ रहे थे लेकि लेकिन ये देखना बिल्कुल दिल्चस्प होगा कि किस तरीके से तमाम जो अभियरती अपनी आवास को सदन के अंदर तक पहुचाते हैं क्योंकि सदन के अंदर तमाम जो वधायक है वो उनकी आवास तो उठा रहे लेकिन अभियरती जो सरकार को बोलना चाह रहे शायद वो अवास वहां तक नहीं पहुच पा रही है इसलिए तमाम चीजों पर विलंब हो रहा है अब देखने वाली बात होगी कि आखिरती समाच को किस तरीके से अभियरती हो का जो घिराव है वो सरकार तक पहुचता है